हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई यूट्योब चैनल कश्मीर फूट क्रेविंग्स आज मैं आपके साथ बार्बुकी की चटनी या सीख तुछ की चटनी की रेस्पी शेयर कर रही हूं यह बहुत ही टेस्टी बनता है आप इस रेस्पी को जरूर ट्राइ कीजिएगा इसके ल मेंडर लीव्स मेंट लीव्स दही यानि कर्ड टू टी स्पून रेड चिली पॉडर सॉल्ट एकॉडिंग टेस्ट वन पिंच जीरा चलो फ्रेंड्स रेस्पी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम गाजर को ग्रेट करेंगे यानि को दुकस करेंगे गाजर को अच्छे से ग मैं मैं आछे से कर लिया इसको साइर में राख देंगे खरतेंगे इसको भी प्यास करभार कर लएगे जो इसका आक से पानी है इसको निचोड देंगे आप देख सकते हैं मैंने सारी सबस्यों को जो एकस्स पानी है वो निचोड दिया है बिल्कुल ट्राय हो गये है अब हम चट्नियां बनाएंगे सबसे पहले मूली की चट्नी तयार करेंगे एक बावर में वन कप मूली आड़ करेंगे गंत साथ हमें इसमें एड़ करेंगे 3 टीस्पॉन दही और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे अब देख से इसका कलर भी कितना अच्छा है और रिडी हो गई हमारी मोली की चटनी अब हम खीरे और गाजर की चटनी तयार के एक बावल में वान कप खीरा एड़ करेंगे साथ के साथ हम इसमें वान पिंच जीरा एड़ करेंगे साथ इमें नमक अपनी टेस्ट के आकॉर्डिंग एड़ करेंगे लास्ट में इसमें 3-4 टीसपॉन दही आड़ करेंगे दही अपने हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हो यहां पर थोड़ी सी दही कम लग रही थी तो मैं एक अगरेट आइनियर करेंगे 1 टीश्पूं और लीव वाफ टीश्पूं ग्रीन चिली साथी में नमक एड और वान टीश्पूं रैड चिली पौर्डर करेंगे इन सब छीज़न को अच्छे से मिक्स करिंगे अब देख से कलर कितना अच्छा है और प्यास की चटनी तयार ह और लीजिए हमारी तीन तरह की चटनी तियार हो गई है आप इसको सीख तुझ वागेरा के साथ सव कर सकते हैं खाने में बहुत ही टेस्टी है अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आई हो तो मेचन को लाइक, शियर, सबस्क्राइब जरू कीजिएगा थैंक्स फोर वाचिंग